कि दोस्तों नवस्कार कि यूट्यूब के लाइस टेक्नोलोजी एजूकेशन हिंदी चैनल में आपका स्वागत है यहां पर आज आप सिखेंगे कि कि Microsoft Word के अंदर हेडर और फूटर को इस्तेमाल करते वक हम इवन और और पेजिस का यूज कैसे करते हैं इवन और और पेजिस के अलग अलग हेडर फूटर कैसे लगाते हैं ठीक है दोस्तों उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगे ठीक है बेसिकली होता क्या है जब भी हम हमारा हैर तो ईप्लाई हो जाता आप यहां से यह उपर अपने है सब के अपर बढ़ा करके सुक्य तो मैं चाहता हूं कि मेरे जो even pages है और old pages है उनको मैं अलग-अलग title है तो आप इसको एक बार में ही करें बार-बार लगाएंगे तो आपका जो title है same ही रहेगा दोनों पेजों का और header भी same ही रहे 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 हैं ठीक है तो मैं थोड़ा चोटा करें को बताता हूं चलिए हाँ अब हम क्या करें हमारे पास यहां जो option है देखिए यहां पर जो मैंने टिक है यह तिक लगी हुई हमारे पास option जो आपको दिखाता है तो different old and even pages आप यहां पर पहले title ना दें उसका ठीक है आप यहां पर different even and odd pages लेओपर आप इसको लगाएं आप देखिए यहां पर क्या ह होगा आपका देखिए जो हमारे old pages है क्योंकि first page old होता है तो old pages start करते है old 1,3,5,7,9 like this and 2,4,6,8,10,12,14,16,18,23 like this are even तो चलिए अब मैंने देखिए जो title मैंने देखा पहले तिसरे पासमें और शातमें page को same मैं चाहता हूँ मेरे जो दूसरा page है second page second जो हमारा दूसरा है जो खास उनको मैं अलग title दूँ तो मैं यहां click करूँगा ठीक है मैं यहां पर मैं कुछ भी लिख देता हूँ ऐसे यहां से मैंने इसको डबल क्लिक किया अलग दे दिया देखिए देख तो दोस्तों क्या हुआ हमारा जो फर्स्ट्रेज इस पर title जो हमारा फर्स्ट्रेज का जो header है वह आप अलग से लगाना चाहिए तो यहां पर ठीक लगा कि अलग से कर सकते हैं यहां पर कुछ भी देजी मैं यहां लिखता हूँ जो हमारे एवन पेज इस पर आलग से लिखता हूं कि इसको हमने कैसे आप देख सकते हैं इसको फुल-साइज पेज में आप कर सकते देखिए तो फुल-साइज करना यह कर दीक हो जाए तो आप यहां से कर सकते हैं जाए लेकिन अगर नॉर्मली करना चाहे तो आप कंट्रोल बटन और स्क्रोल बटन को प्रेस करके रोल और रहे आप इसको देख सकते हैं चीक है देखी जो हमारा फस्त था उसके उपर यह लगा है सब्सक्राइब इसके उपर इसके उपर स्टाइल नहीं लगा है यहां पर दो ile चाहें पर लेकिये हैं तो दोस्ते इस प्रकार से आप मायक्रोशौफ वर्ड्र में पर और ओर पईज के उपर अलग जो आप वह लगा कर्द है दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारी जो वीडियो को सेर कीजिए अगर आपको कुछ और जानकर हमारे कमेंट वक्स में जरूर लिखें जोस्तो हम आपको कोशिश करेंगे आपको और ज्यादा जितना वह होगा सैटिस्पेक्शन वाली आपको नोलिज देंगे या आपके जो कमेंट हुएं का जवाब देंगे ठीके जोस्तो धिन्यवाद